पवित्र श्रीमद् भागवत गीता, पवित्र चारों वेद, पवित्र कुरान शरीफ, पवित्र बाइबल, पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब, पवित्र Kabir Sahib की वाणी में छुपे हुए गूढ़ रहस्य अर्थात तत्व को जानने के लिए कृपया अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj के मंगल प्रवचन।
पुण्यात्मा, इस दास के वचन आपको सारे उठपटांग से लागेंगे एक बार तो, लेकिन धैर्य से सुनते रहना। प्रमाण देखोगे गदगद हो जाओगे, दांतों तो उंगली दबाओगे कि बट्ठा बैठा दिया हमारे आचार्य और Shankaracharya ओं ने सारा गलत ज्ञान सुना के। कख भी नहीं पता इन आचार्यों Shankaracharya ओं हमारे हिंदू धर्म के गुरुओं को आज तक, ऋषि महर्षियों को सतयुग से लेकर आज तक इनको कख भी पता नहीं वेदों और गीता का। अब आपको दिखाते हैं श्रीमद् भगवद गीता, इसके अध्याय नंबर दो का, अध्याय नंबर दो श्रीमद् भगवद गीता श्लोक नंबर बारह। न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, अथवा तू नहीं था, अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और न ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। आगे देखो, ये देखिएगा, ये है गीता अध्याय नंबर चार और श्लोक नंबर ये पांच है। यहां से इसका अनुवाद इन्होंने यहां किया है। हे परंतम अर्जुन, मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तू नहीं जानता, मैं जानता हूं। फिर यहां नौवें में क्या कहा कि ये नौवां श्लोक है चौथे अध्याय का, हे अर्जुन, मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात अलौकिक हैं। अब यहां क्या बताया है, अध्याय नंबर दो के श्लोक नंबर सत्रह में कहा कि अर्जुन, नाश रहित तो उसको जान जिससे संपूर्ण जगत व्याप्त है, इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है। यानी गीता ज्ञानदाता से अन्य है कोई जो वास्तव में अविनाशी है। गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक से चार और सोलह सत्रह में इन तीन प्रभुओं की जानकारी, तीन पुरुषों की। अब पहले आपको अध्याय नंबर दस का श्लोक नंबर दो दिखाते हैं, ये देखिएगा।
अध्याय नंबर 10 श्रीमद् भगवद गीता अध्याय 10 और श्लोक 2 में, मेरी उत्पत्ति को, मेरी उत्पत्ति को, ये जो भी ये लिखते हैं प्रभव माने उत्पत्ति को, न देवता लोग जानते हैं न महर्षिजन ही जानते हैं, क्योंकि मैं सब प्रकार से देवताओं का और महर्षियों का आदि कारण हूं। अब ये क्या स्पष्ट हो गया कि गीता ज्ञान दाता ये ब्रह्म है, सरपुरुष है। श्री कृष्ण जी में प्रवेश करके ये बोल रहा है, ये कहता है मेरी, मेरा जन्म तो हुआ है, उत्पत्ति तो हुई है, लेकिन ये ब्रह्मा विष्णु महेश और ये ऋषि नहीं जानते, क्योंकि ये इससे ही ज-, उत्पन्न हुए हैं। ये इनकी संतान, इसकी संतान है। ब्रह्मा विष्णु महेश इस ब्रह्म के पुत्र हैं और दुर्गा इन ब्रह्मा विष्णु महेश जी की माता है, श्री दुर्गा जी। अब गी-, गीता ज्ञान दाता ने, ब्रह्म ने स्पष्ट कर दिया कि मैं नाशवान हूं, मेरी तो जन्म मृत्यु होती है, तो इसके साधक की भी जन्म मृत्यु होगी, क्योंकि ब्रह्मलोक में जाएगा और ब्रह्मलोक में गया हुआ प्राणी फिर जन्म मृत्यु में आता है। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 1 से 4 और 16-17 में तीन पुरुष बताए हैं। उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है, इसकी ऊपर को तो जड़ है समझो, नीचे को तीनों गुण रूपी शाखा। अब गीता ज्ञान दाता ने केवल इतनी ही संकेत किया है, ऊपर को जड़ है संसार रूपी वृक्ष की और नीचे को तीनों गुण रूपी शाखा है। बस शेष के लिए बता दिया कि वो तत्वदर्शी संत बताएगा गीता जी अध्याय नंबर 4 के श्लोक नंबर 34 में, जिसके विषय में कहा है। और फिर उसकी पहचान बताई है गीता जी अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 1 में कि इस उल्टे लटके हुए संसार रूपी वृक्ष को के सभी विभागों को जो जानता है स वेदवित, वो तत्वदर्शी संत है। ये देखिएगा 15वां अध्याय है श्रीमद् भगवत गीता का और प्रथम श्लोक है। इसमें लिखा है कि ऊर्ध्व मूलम, ऊपर को मूल, अधः शाखम, नीचे को शाखा, अश्वत्थम प्राहु अव्यम, ये पीपल का, संसार रूपी पीपल का वृक्ष अविनाशी कहा है। छंदासी यस्य पर्णानि, इसके पत्ते आदि शाखा आदि सभी इसके छंद हैं, विभाग हैं।
ये तम वेद जो उन सभी विभागों को जानता है, स वेदवित, वो वेद के तात्पर्य से को जानने वाला है, वो तत्वदर्शी संत है। इनका अनुवाद पढ़िए। आदि पुरुष परमेश्वर रूप मूल वाले, यानी संसार रूपी वृक्ष। पहले आप जी ये देखेंगे, ये संसार रूपी वृक्ष है। ऊर्ध्व मूलम ऊपर को तो जड़ है, ऊर्ध्व मूलम ऊपर को तो जड़ है और नीचे को ये शाखा है। ये एक संसार रूपी वृक्ष है, ये एक संसार रूपी वृक्ष जानो। अब ऊर्ध्व मूलम अध शाखम, और जो संत इसके सभी विभागों को बता देगा वह तत्वदर्शी संत है। परमेश्वर ने 600 वर्ष पहले बताया था। अब समझो ये पेड़ है जो पृथ्वी से बाहर नजर आता है, इसको पेड़ बोलते हैं। तो परमात्मा कबीर जी स्वयं तत्वदर्शी संत की भूमिका करने आते हैं, सशरीर आते हैं, जैसा कि वेदों में प्रमाण है। वो अपना ज्ञान उपदेश करते हैं। कबीर अक्षर पुरुष एक पेड़ है, निरंजन यानी सरपुरुष हुआ की डार, और तीनों देवा शाखा हैं, ये पात रूप संसार। और जड़ें गुप्त हैं, वो परोक्ष है। ये देखिएगा। अब यहाँ क्या बताया, अक्षर पुरुष एक पेड़ है, ये तो समझो अक्षर पुरुष तना तो इस संसार रूपी वृक्ष का, इससे मोटी डार निकलती है, उनमें से एक मोटी डार ये सरपुरुष है, ये अक्षर पुरुष है, इसको परब्रह्म भी बोलते हैं, ये अक्षर पुरुष है इतना। और इससे ये डार निकली मोटी, ये सरपुरुष, ये ब्रह्म समझो, सरपुरुष ब्रह्म ज्योत निरंजन। और इसके ये तीन पुत्र हैं, रजगुण ब्रह्मा जी, सतगुण विष्णु जी, तमगुण शिव जी, और पात रूप संसार। अब ये, ये, ये गुप्त है, ये परमात्मा स्वयं है। अब हम पढ़ेंगे श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 1 से 4 और 16 17, इनमें कंसेप्ट क्लियर होगा। देखिएगा ये 15वां अध्याय, ये आपने पढ़ लिया। प्रथम मंत्र, प्रथम श्लोक, ऊर्ध्व मूलम जड़ तो ऊपर को नीचे न शाखा। ये संसार रूपी पीपल का वृक्ष, अविनाशी वृक्ष समझो। छंदासी यस्य पर्णानि, यानी जड़ें, शाखा, पत्ते आदि इसके विभाग हैं। और ये तम वेद जो उसको जानता है, स वेदवित आदि पुरुष, आदि पुरुष परमेश्वर मूल वाले, इन्होंने अधय शाखा का अर्थ गलत किया है, ब्रह्मा रूप मुख्य शाखा कर दिया। नहीं, ये देखो दूसरे श्लोक में दो बार अधय शब्द है, इसका यहाँ अर्थ किया इन्होंने। अधय माने, अधय माने नीचे, अधय माने नीचे, स्पष्ट है, अधय माने नीचे, अधय माने नीचे। तो यहाँ भी अधय ही लिखना था, ये इनको ज्ञान नहीं था इसलिए विचलित हो जाते थे।
ऊर्ध्व मूलम अधः शाखम, ऊपर ने जड़ और नीचे को शाखा वाला। ये संसार रूपी पीपल के वृक्ष को अविनाशी कहते हैं। वेद जिसके पत्ते कहे गए हैं, उस संसार वृक्ष को जो पुरुष, जो व्यक्ति मूल सही तत्व से जानता है, जड़ जड़ से लेकर सब सभी भागों को तत्व से जानता है, सही जानता है, स वेदवित, स वेदवित, वह वेद के तात्पर्य को जानने वाला है, अर्थात वो तत्वदर्शी संत है, जिसके विषय में चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कहा कि तत्वदर्शी संत के पास जाकर परमात्मा तत्व के ज्ञान को समझ, उसके बाद जो वो कहे उस तरह करने से फिर वो प्राणी कभी लौट कर संसार में नहीं आते, उनकी जन्म मृत्यु सदा के लिए समाप्त हो जाती है। पंद्रहवें अध्याय के एक से लेकर चार तक का ये सारांश है। आगे क्या बताया है कि ये शाखा कौन है? रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। देखिएगा, ये पंद्रहवां अध्याय हम पढ़ रहे हैं, हमने एक श्लोक क्लियर कर लिया। अब दूसरा, इसमें लिखा है कि उस संसार वृक्ष की तीनों गुण रूप, तीनों गुण रूप ये शाखा, ये विषय, विषय भोग रूप, विषय पर वाला, विषय विकारों वाली, ये तो देव मनुष्य रखिए तीनों नाम लिखा है, ये शाखा है। अधय माने नीचे, ऊर्ध, ऊर्ध्व माने ऊपर फैली हुई है। मनुष्य लोक में कर्मों के अनुसार बांधने वाली भी ये मूलानी यानी मुख्य कारण है, नीचे और ऊपर फैली हुई है, सब, सब जगह नहीं, केवल नीचे और ऊपर। अब यहाँ ये कंसेप्ट क्लियर करना पड़ेगा, अब ये स्पष्ट करना पड़ेगा कि रजगुण ब्रह्मा जी, सतगुण विष्णु जी, तमगुण शिव जी है। इसके लिए देखिएगा मार्कंडेय पुराण, ये मार्कंडेय पुराण और ये कहाँ से प्रकाशित है? गीता प्रेस गोरखपुर से। प्रकाशक एवं मुद्रक हैं गीता प्रेस गोरखपुर, गोविंद भवन कार्यालय कोलकाता का संस्थान। इसके एक सौ बाईस तेईस पृष्ठ पर दिखाते हैं आपको, ये देखिएगा, ये संक्षिप्त मार्कंडेय पुराण पृष्ठ 122 से हम प्रारंभ करेंगे। यहाँ लिखा है कि मार्कंडेय जी बोले, मार्कंडेय जी ज्ञान दे रहे हैं। अब हम 123 पर आ जाते हैं, 123 पर यहाँ आ गया। रजोगुण प्रधान ब्रह्मा, तमोगुण प्रधान रुद्र और सत्व, सत्व प्रधान विश्वपालक विष्णु है। यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण है। अपने आत्माओं, ये हमारे धर्म गुरु आचार्य Shankaracharya मंडलेश्वर इनमें से कुछ एक तो ठीक बताते हैं, जैसे इनसे कोई प्रश्न करता है कि क्या रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिवजी हैं जो बिल्कुल निष्पक्ष हैं, वो तो सही कह देते हैं कि हाँ बिल्कुल शास्त्रों में ऐसा ही लिखा है। और जो चतुरता दिखाते हैं, अपनी अज्ञानता का प्रतीक देते हैं, वो कहते हैं नहीं, ब्रह्मा विष्णु महेश कोई जड़ थोड़े ही है, और गुण तो जड़ है, लेकिन ये गुणी है, गुण नहीं है, गुणातीत है। <laughs> बता अकल है इनमें। जैसे मिर्च है और मिर्च का गुण है मुंह जलाना। अब कोई न्यू कहे क्या मिर्च जो है मुंह जलाती है, वो कहे नहीं नहीं, मिर्च मुंह थोड़ा जलाती है, वो तो गुणी है, वो गुणों से रहित है। और मिर्च में गुण तो वही है मुंह फूकने वाला। तो ऐसे ही ये चतुर बना, चतुरता दिखाते हैं, क्योंकि इनका उद्देश्य ही जनता को भ्रमित करके अपना उल्लू सीधा रखना है, इनको जनता से कोई लेना देना नहीं ऐसे व्यक्तियों को। लेकिन कुछ अच्छे भी हैं जो सच्चाई भी बताते हैं कि शास्त्रों में ऐसा ही लिखा है, और शास्त्र आपके रूबरू हैं और कराते हैं। ये देखिएगा श्रीमद् देवी भागवत हिंदी टीका सहित भाग एक, इसमें संस्कृत भी साथ में है। अथ देवी भागवतम सभाष टीकम समात्यम। अब खेमरा श्री कृष्ण दास प्रकाशन मुंबई, खेमरा श्री कृष्ण दास प्रकाशन मुंबई। अब इसके तीसरे स्कंद पर हम आगे हैं। अथ श्रीमद् देवी भागवते भाषा टीका युक्ते तृतीय स्कंद प्रारंभ थे। इसके तीसरे स्कंद के ग्यारहवें पृष्ठ पर हम पढ़ेंगे। ये ग्यारहवां पृष्ठ है, ये पांचवा अध्याय है, इसका आठवां श्लोक है। भगवान शंकर अपनी माता दुर्गा से कह रहे हैं, हे मातर, हे माता, यदि हमारे ऊपर सदा आप दया युक्त हो तो हमको तमोगुण में किस प्रकार प्रदान किया है? ब्रह्मा रजोगुण और हरि सतोगुण युक्त किए हैं। फिर संस्कृत देखो, ये संस्कृत भी पढ़ेंगे हम क्योंकि अब हम शिक्षित हैं। यदि दया धर्मना न सदा सदा अंबिके कथम अहम विहित है, क्यों मैं रच दिया, क्यों बना दिया तमोगुण, मुझे तमोगुण क्यों बना दिया? कमल जय, कमल से उत्पन्न होने वाले ब्रह्मा को रजोगुण संभव, क्यों रजोगुण उत्पन्न कर दिया? सुवित सुवि सुविहित किमो सतोगुण हरि, और विष्णु जी को आपने सतोगुण क्यों बना दिया? इति सिद्धम रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी। तो परमात्मा कबीर देव जी ने, परमेश्वर ने स्वयं आकर यथार्थ ज्ञान दिया कि अक्षर पुरुष एक पेड़ है और सरपुरुष यानी निरंजन वा की डार, और तीनों देवा रजगुण ब्रह्मा सतगुण विष्णु तमगुण शिव जी, तीनों देवा शाखा है, ये पात्र रूप संसार है।
अब, अब हम इस पवित्र गीता अध्याय नंबर 15 के श्लोक 1 से 4 और 16-17 को पढ़ेंगे। अब आसानी से समझ में आ जाएगा, कंसेप्ट क्लियर हो गया। तीनों गुण, रजगुण ब्रह्मा है, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी। अब देखिए गीता अध्याय नंबर 15 का और श्लोक नंबर हम 2 पढ़ रहे हैं। उस संसार रूपी वृक्ष की तीनों गुण रूप रजगुण ब्रह्मा, सतगुण विष्णु, तमगुण शिव जी, ये विषय पर वाला शाखा। अब संस्कृत भी साथ पढ़ेंगे हम। ये सा-, तीनों शाखाएं हैं, विषय भोग तरह का दिए शाखाएं, नीचे और ऊपर। अब नीचे और ऊपर कैसे, जैसे ये श्रीमद् भगवत गीता का ज्ञान पृथ्वी लोक पर बोला जा रहा था, नीचे पाताल लोक पर, ऊपर स्वर्ग लोक पर, इन तीन लोकों पर ही इन ब्रह्मा जी, विष्णु जी और शिव जी का आधिपत्य है। यहाँ तक इनकी एक एक विभागीय मंत्री समझो ये इन तीन लोकों पर, ऊपर स्वर्ग में, नीचे पाताल तक इसकी इनकी रेंज है, इनकी जो है ना प्रभुता है, इनकी सीमा है, सर्वत्र नहीं। ये देखिए नीचे और ऊपर, सर्वत्र नहीं, ऊपर फैली हुई है मनुष्य लोक में, और कर्मों के अनुसार बांधने वाली भी यही मुख्य कारण है। नीचे और ऊपर ये व्याप्त है। अब तीसरे में क्या बताया है कि इस संसार वृक्ष का गीता ज्ञान दाता ब्रह्म है, श्री कृष्ण जी में बोल रहा प्रवेश करके। और ये क्या बताता है कि संसार रूपी वृक्ष की जो मैं जानकारी इस अध्यात्म ज्ञान में दे रहा हूं गीता जी के डिस्कशन में, तेरी मेरी चर्चा में मैं कंप्लीट नहीं बता पाऊंगा क्योंकि मुझे इसका पूर्ण ज्ञान नहीं है। देखना अध्याय नंबर 15 का श्लोक 3 पढ़ रहे हैं। इस संसार वृक्ष का स्वरूप, संसार वृक्ष का स्वरूप जैसा कहा है वैसा यहां विचार काल में तेरे मेरी चर्चा में गीता जी के डिस्कशन में नहीं पाया जाता। यानी मैं नहीं जानता इस पूरे संसार के आदि और अंत को, संसार रूपी वृक्ष के यानी सब, सब ब्रह्मांडों के बारे में नहीं कंप्लीट जानता, क्योंकि न तो इसका आदि है और न अंत, और तथा न इसकी अच्छी प्रकार से स्थिति है। इसलिए इस सुविरुढ़ मूलम यानी जड़ जो है वो पर-, परमात्मा है, वो अविनाशी है, उसका लोक भी अविनाशी है। अति दृढ़ मूल वाले यानी इस अविनाशी मूल वाले संसार रूपी पीपल के वृक्ष को दृढ़ेन माने दृढ़, असंग शस्त्रेण का अर्थ इन्होंने कर दिया वैराग रूप शस्त्र द्वारा नहीं, तत्व ज्ञान रूपी शस्त्र द्वारा काट कर यानी अच्छी तरह समझ कर। अब चौथे में क्या कहा है, 15वें अध्याय का चौथा श्लोक।
उसके पश्चात उस परम पद रूप परमेश्वर को भली भांति खोजना चाहिए, जिसमें गए हुए पुरुष फिर लौटकर संसार में नहीं आते, और जिस परमेश्वर से इस पुरातन संसार रूपी वृक्ष की, वृक्ष की परिवर्ती विस्तार को प्राप्त हुई है, उसी आदि पुरुष नारायण यानी परम अक्षर ब्रह्म की शरण में मैं हूं। इस प्रकार दृढ़ निश्चय करके उस परमेश्वर का ही मनन और निधि ध्यान करना चाहिए। अब इसमें क्या स्पष्ट हो गया कि गीता ज्ञानदाता कहता है कि मैं कंप्लीट नॉलेज नहीं रखता, और तत्वदर्शी संतों के पास जाकर उनको समझ, उसके पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद साधक लौटकर फिर कभी संसार में नहीं आते, यानी उनका पूर्ण मोक्ष होता है। गीता ज्ञानदाता, गीता ज्ञानदाता अपनी स्थिति स्पष्ट करते हुए गीता अध्याय नंबर 2 के श्लोक 12 में, गीता जी अध्याय नंबर 4 के श्लोक 5 और 9 में, गीता अध्याय नंबर 10 के श्लोक नंबर 2 में स्पष्ट करता है कि अर्जुन तेरे और मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, तू नहीं जानता मैं जानता। इससे सिद्ध है कि ये तो नासवान है, स्पष्ट हुआ। और ये भी स्पष्ट हुआ कि ब्रह्म है जो गीता जी बोल रहा है, श्री कृष्ण जी में इसका ओम नाम है, ओम नाम के जाप से ब्रह्मलोक प्राप्ति होती है। ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी भी जन्म मृत्यु में ही रहते हैं। तो ये ब्रह्म की साधना से भी मोक्ष प्राप्त नहीं हो सकता, वो स्थान प्राप्त नहीं हो सकता जहां जाने के बाद साधक कभी लौटकर संसार में नहीं आते। वो कौन है? वो परम अक्षर ब्रह्म की साधना करने से। जैसे गीता जी अध्याय नंबर 4 के श्लोक नंबर 25 से लेकर 30 तक गीता ज्ञानदाता ने कहा है, कोई तो देवताओं की पूजा करता है, कोई केवल तीक्ष्ण व्रत व्रत रखता है, जैसे इन अहिंसावादी व्रत रखता है, जैसे मुंह पर पट्टी बांध कर नंगे पैरों घूमना, और कुछ स्वाध्याय ही करते हैं, जैसे गीता जी का नित्य पाठ कर लेना, वेदों का अध्ययन करते रहना। कोई प्राणायाम करता है, कोई केवल हवन यज्ञ ही करते हैं, और सभी अपनी साधनाओं को पापनाशक जानते हैं। यदि उनको ये पता चल जाए कि ये पापनाशक नहीं है तो सब कोई ना करे उनको। ये साधक उसी समय तक उस साधना को कर रहा है जब कोई इसका पता नहीं कि ये सही नहीं है, तब छोड़ देगा उसी दिन। तो इसके लिए बताया कि चौथे अध्याय के 32वें श्लोक में कि इस प्रकार की जो 25 से लेकर और 30 तक जिन श्लोकों में जानकारी दी है, इस प्रकार की बहुत सारे धार्मिक यज्ञों की, धार्मिक अनुष्ठानों की जानकारी सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में विस्तार से कही गई है।
अब सच्चिदानंद ब्रह्म की वाणी, क्योंकि वो परमात्मा सतलोक से चलकर आता है, अपने मुख कमल से उपदेश देता है, ज्ञान सुनाता है, वो सूक्ष्म वेद होता है, वो तत्व ज्ञान होता है, वो तत्व ज्ञान है उसके अंदर बहुत विस्तार के साथ ये अध्यात्म मार्ग बताया गया है, अध्यात्म ज्ञान कहा गया है। अब देखिएगा अध्याय नंबर 4 पर ले चलते हैं आपको पहले थोड़ा सा। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर 4 और श्लोक नंबर 25 में, दूसरे योगीजन देवताओं का पूजन रूप यज्ञ, यज्ञ मन धार्मिक अनुष्ठान भली भांति किया करते हैं, पर उपासते यानी पूजन करते हैं। और अन्य योगीजन ब्रह्म, ब्रह्म साधना करते हैं, इसका यह अर्थ है। और 26 में कहा कि अन्य योगीजन श्रोत्र आदि समस्त इंद्रियों को संयम रूप अग्नि में हवन किया करते हैं, दूसरे शब्द आदि करते रहते हैं। ये समस्त विषयों को इंद्रियों, इंद्रिय रूप यज्ञ अग्नि में हवन किया करते हैं। 27 में लिखा है कि दूसरे योगीजन क्रिया संपूर्ण क्रियाओं, इंद्रियों, इंद्रियों की संपूर्ण क्रियाओं और प्राणों की समस्त क्रियाओं को ज्ञान से प्रकाशित आत्म संयम रूप अग्नि में हवन किया करते हैं। यानी कुछ तो अपने इंद्रियों को ही संयम करने में लगे रहते हैं। 28 में कहा है कि कई पुरुष द्रव्य संबंधी यज्ञ करते हैं, यानी कि तब भंडारे कर दिए, कांबड़ बांट दिए, हैं, कोई मंदिर बनवा दिया, इस तरह करते रहते हैं। और कुछ तपस्या करते रहते हैं। तो कहने का भाव ये है कि अब हम 32 पर आते हैं, अपने मतलब की बात लेते हैं। ये गीता अध्याय नंबर 4 के श्लोक नंबर 32 में क्या कहा है, इसमें क्या है कि एवं बहुविधा यगा वितिता वितता ब्रह्मणे मुखे, ये ब्रह्मणे शब्द लिखा है, यह इन्होंने अनुवाद गलत कर दिया। कर्मजान विदितान सर्वान एवं ज्ञातवा विमोक्ष से, इस प्रकार और भी बहुत तरह के यज्ञ, यज्ञ माने धार्मिक अनुष्ठान, ब्रह्मणे मुखे, इन्होंने वेद की वाणी में कर दिया, ये गलत कर दिया। यहां देखिएगा अध्याय नंबर 17 के और श्लोक नंबर 23 में यही ब्रह्मण शब्द है इसके अंदर। श्रीमद् भगवद गीता अध्याय नंबर 17 का श्रीमद् भगवद गीता और श्लोक नंबर 23 में ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण तिर्विध समर्थ है ब्राह्मणा तेन वेदा च यगा च विहिता पुरा।
इसका अनुवाद इन्होंने किया कि ओम ओम तत् तत् सत सत, ओम तत् सत ऐसे ही है। तीन प्रकार का ब्रह्मणे माने सच्चिदानंद घन ब्रह्म का नाम कहा है। ब्रह्मणे का अर्थ सच्चिदानंद घन ब्रह्म समझो। अब यहाँ आ जाते हैं हम, फिर गीता जी के चौथे अध्याय के हम फिर बत्तीसवें श्लोक में आते हैं। बत्तीसवें श्लोक में अब ये ब्रह्म ने जो मुख्य लिखा है इन्होंने यहाँ गलत अनुवाद कर दिया। इस प्रकार बहुत तरह के यज्ञ सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में विस्तार से कहे गए। ये तत्व ज्ञान है सच्चिदानंद घन ब्रह्म, यानी परम अक्षर ब्रह्म सतपुरुष Kabir Sahib सतलोक से चलकर आते हैं और अच्छी आत्माओं को मिलते हैं, तत्व ज्ञान बताते हैं, फिर उनके द्वारा बोली गई कबीर वाणी लिपिबद्ध कर ली जाती है। तो उस कबीर वाणी में यानी सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में जो उनके मुख कमल से बोली गई है, उसमें वो ज्ञान तत्व सब धार्मिक अनुष्ठानों की जानकारी पूर्ण रूप से विस्तार से कही गई है। वो तत्व ज्ञान है, उसको जानने के बाद फिर सभी कर्मों से मोक्ष प्राप्त हो जाता है। उस फिर चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में कहा है, देखिएगा, ये देखना चौथे अध्याय का बत्तीसवां श्लोक कंप्लीट पढ़ते हैं, अब समझ में आएगा। इस प्रकार और भी बहुत तरह के यज्ञ माने धार्मिक अनुष्ठानों की जानकारी, ये सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी पढ़ना, इसको ये गलत लिखा, ब्रह्म ब्रह्म माने वेद नहीं हो सकता, ब्रह्म माने सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी यानी परम अक्षर ब्रह्म की वाणी, इसको तत्व ज्ञान भी कहते हैं। विस, मैं विस्तार से कहे गए हैं। उन, उन सबको तू कर्म जान यानी नाम उठत नाम बैठत नाम सोत जाग बे काम करते करते दैनिक कर्म करते करते उनका उस, उसमें साधना होती है। कर्म जान शारीरिक मन इंद्रिय और शारीरिक क्रियाओं द्वारा संपन्न होने वाले हैं। वो उसमें लिखा वो काम करते करते क्रियाएं करते हैं, कर्म, कर्म योग के द्वारा संपन्न होते हैं वो सब क्रियाएं। इस प्रकार तत्व से जानकर उनके अनुष्ठान द्वारा तो कर्म बंधन से सर्वथा मुक्त हो जाएगा। अपने आत्मा चौथे अध्याय के चौंतीसवें श्लोक में बताया वो तत्व ज्ञान को, ये चौथे अध्याय का श्रीमद् भगवद गीता ये चौंतीसवां श्लोक है। उस ज्ञान को जो सच्चिदानंद घन ब्रह्म ने यानी परमेश्वर ने स्वयं आकर जो ज्ञान दिया सुख संवेद, वो तत्व ज्ञान वो उसकी वाणी में लिखा होता है। और उस वो तत्व ज्ञान केवल वो संत ही जानते हैं जो उससे परिचित है। तत्व ज्ञान और तत्वदर्शी संत गीता ज्ञान से अन्य ज्ञान रखता है। यदि तत्व ज्ञान का जान की जानकारी ब्रह्म को होती तो एक अध्याय और लिख देता, उसको ये ज्ञान नहीं था। अब यहां देखो, अब चौंतीस में कहा गीता अध्याय नंबर चार के, श्लोक नंबर 34 में कहा कि उस त-, उस ज्ञान को जो सच्चिदानंद घन ब्रह्म की वाणी में विस्तार से कहा गया है, तो तत्वदर्शी संतों के पास जा, ज्ञानियों के पास जाकर समझ, उनको भली भांति दंडवत प्रणाम करने से और उनकी सेवा करने से, कपट छोड़कर सरलता पूर्वक प्रश्न करने से वे परमात्म तत्व को भली भांति जानने वाले ज्ञानी महात्मा तुझे तत्व ज्ञान का उपदेश करेंगे। अब पुण्यात्मा, ये दास अब कहाँ लाना चाहता है आप जी को? गीता जी अध्याय नंबर 8 के श्लोक नंबर 1 में अर्जुन ने पूछा कि आप जी ने जो सातवें अध्याय के 29वें श्लोक में बताया है कि तत्ब्रह्म को जानकर और सारे अध्यात्म से परिचित, सब कर्मों से परिचित व्यक्ति केवल जरा और मरण से छूटने का प्रयत्न करता। जरा माने वृद्ध अवस्था और मरण माने मृत्यु। तो आठवें अध्याय के प्रथम मंत्र में पूछा वो किम तत्ब्रह्म, ये देखिएगा, ये है श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर 7 और श्लोक नंबर 29, ये 29। यहाँ इसकी केवल संस्कृत है, आगे इसका अनुवाद है। जरा मरण मोक्षाय, जरा माने बुढ़ापा, मरण माने मृत्यु, मोक्ष माने छुटकारा पाने के अर्थ। माम आश्रित यतंती ये ते ब्रह्म तत्विदु कृष्णम अध्यात्म कर्म च अखिलम। इसका अर्थ है कि माम आश्रित, मैंने जो तुझे बताया है इस ज्ञान को आश्रित जो कर लेगा, तत्वदर्शी संतों को खोज लेता है, वह, वह जो जरा मरण मोक्ष से छूटने, मोक्ष के लिए, जरा मरण के मोक्ष के लिए ही यतंती प्रयत्न करते हैं, वे ते, वे तत्ब्रह्म को और संपूर्ण वो तत्ब्रह्म को जानते हैं और सारे अध्यात्म ज्ञान को और सब कर्मों को से परिचित है। ये देखिएगा, यह अनुवाद है सातवें अध्याय के 29वें श्लोक का। जो मेरी शरण होकर आश्रित है, इसका अर्थ तो ये दास ने जो बताया वही सही है कि मेरे इस ज्ञान का आश्रय कर ले कि तत्वदर्शी संत की खोज कर ले, उसके बाद उससे प्राप्त ज्ञान के आधार से जो केवल जरा और मरण से छूटने का ही प्रयत्न करते हैं, वे उस तत्ब्रह्म से और सारे अध्यात्म ज्ञान से और सब कर्मों से परिचित हैं। देखिए अब सातवें अध्याय का 29वां श्लोक हम गीता जी का पढ़ रहे हैं। जो मेरे आश्रित है माने शरण होकर जरा और मरण, जरा माने वृद्ध अवस्था, मरण माने मृत्यु से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे उस ब्रह्म को और संपूर्ण अध्यात्म को। ये देखो, उस तत् ब्रह्म, तत् ब्रह्म, उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को और संपूर्ण कर्मों को जानते हैं। यहाँ आठवां अध्याय श्लोक होता, प्रारंभ होता है। इसका प्रथम ही श्लोक है आठवें अध्याय का। इसमें पूछा है किम तत् ब्रह्म, आपने जिस इस तत् ब्रह्म के बारे में कहा है कि तत् ब्रह्म को, उस ब्रह्म को और सब संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण कर्मों को जानते हैं। यहाँ पूछा आठवें अध्याय के प्रथम श्लोक में किम तत् ब्रह्म और किम अध्यात्म, किम कर्म पुरुषोत्तम, किम अधिभूत च किम प्रोक्तम, अधिदेवम किम उच्यते। इसका उत्तर दिया है आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में। ये आठवें अध्याय का ये तीसरा श्लोक है। वह परम अक्षर ब्रह्म है, परम अक्षर ब्रह्म है, तीसरे श्लोक में उत्तर दिया। अपने आत्मा। अब हम आते हैं गीता जी अध्याय नंबर 15 के श्लोक नंबर 16 और 17 पे। इससे सारा कंसेप्ट जो दास करना चाहता था क्लियर हो जाएगा। ये देखिएगा, ये गीता अध्याय नंबर 15 और यहाँ ये 16वां श्लोक है। इसमें दो पुरुष बताए हैं, दिव्यम द्वौ इमौ पुरुषौ, दो पुरुष, दो प्रभु, दो स्वामी, एक सर और एक अक्षर। इसको सर पुरुष कहो, इस, इस दोनों पुरुषों को यहाँ लगा सकते हैं, सर पुरुष और अक्षर पुरुष। और यहाँ इनका अनुवाद, इन्हीं का अनुवाद देखते हैं। इस संसार में नासवान और अविनाशी भी ये दो प्रकार के पुरुष माने प्रभु, पुरुष माने स्वामी, भगवान कहे हैं। और सर्व, सब प्राणियों के शरीर नाशवान है और जीवात्मा अविनाशी कहा जाता है। इसका भावार्थ ये है, एक सरपुरुष तो ये ब्रह्म है, अक्षर पुरुष ये परब्रह्म है, सरपुरुष जो है ये ब्रह्म 21 ब्रह्मांड का स्वामी है, और अक्षर पुरुष ये सात संग ब्रह्मांड का स्वामी है। ये दोनों भी और इनके अंतर्गत जितने प्राणी हैं सब नाशवान है, लेकिन जीवात्मा तो किसी की भी नहीं मरती, वो तो विषय ही अलग है। अब ये, ये स्पष्ट कर दिया, ये तो दोनों नाशवान है, सरपुरुष भी और अक्षर पुरुष भी। भले ही अक्षर माने अविनाशी होता है, लेकिन इसकी बहुत ज्यादा लंबी आयु है, जिस कारण से इसको अक्षर कह देते, कह रहे हैं, लेकिन ये वास्तव में अविनाशी नहीं है। इसका कंसेप्ट पंद्रहवें अध्याय के सत्रहवें श्लोक में स्पष्ट कर दिया कि उत्तम पुरुष है तू अन्य और परमात्मा इति उदाहरते। देखना पंद्रहवें अध्याय का हमने सोलहवां पढ़ लिया, सत्रहवां पढ़ेंगे। उत्तम पुरुष है तू अन्य, परमात्मा इति उदाहरते, यह लोक त्रयम आविष्य विवर्ती अवय ईश्वर है।
उत्तम पुरुष यानी श्रेष्ठ परमात्मा तो इन दोनों से कोई अलग है, दो पुरुष सोलहवें में कहे उनसे अन्य है, और जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है, अविनाशी परमेश्वर परमात्मा इस प्रकार कहा गया है। अपने आत्मा अभी आपने उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष देखा, ये देखिएगा, ये उल्टा लटका हुआ संसार रूपी वृक्ष है और इसके ऊपर न जड़ नीचे को तीनों गुण रूपी शाखा है। तो जड़ से ही पूरे वृक्ष को आहार मिलता है, तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण ये मूल रूपी परमात्मा परम अक्षर ब्रह्म ही सब संसार का धारण पोषण करता है। ये संसार रूपी वृक्ष है। संसार रूपी वृक्ष की जो मूल है परम अक्षर ब्रह्म, ये देखो श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर हम 15 का और श्लोक नंबर हम ये 17वां पढ़ रहे हैं। उत्तम पुरुष है तो अन्य परमात्मा इति उदाहरत है। उत्तम पुरुष यानी श्रेष्ठ परमात्मा प्रभु तो कोई और है, इन ऊपर वाले से दोनों से सोलह सोलह वर्णित से अलग है और उसी को परमात्मा कहा जाता है। यह लोक त्रयम आविषय विभर्ति, जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है, वो वास्तव में अविनाशी भगवान है, वो अविनाशी परमात्मा। ये देखिए, उत्तम पुरुष है तो अन्य परमात्मा, उत्तम पुरुष तो पुरुषोत्तम, उत्तम पुरुष यानी पुरुषोत्तम सही भगवान तो कोई और ही है जो तीनों लोकों प्रवेश करके और सबका धारण पोषण करता, वो है अविनाशी परमात्मा। वास्तव में अपने आत्मा जो दास निष्कर्ष निकालना चाह रहा अब निकल रहा है। अब जो प्रसंग चला था कि विष्णु जी तो कह रहे हैं मैं दुर्गा से ऊपर किसी को नहीं मानता, मेरे आध्यात्मिक ज्ञान के जितना मुझे है, मेरे ज्ञान में दुर्गा से ऊपर कोई भगवान नहीं। विष्णु जी कह रहे हैं मैं दुर्गा की भक्ति करता रहता हूं, और हमारे आचार्य Shankaracharya कहते हैं ये अपने स्वरूप की भक्ति करते हैं, ये किसी की भक्ति नहीं करते। कोई कहे कोई राम की भक्ति करता है, राम श्री शंकर की करता है। ये इनकी दंत कथा लोकवेद था। अब दुर्गा जी ने स्पष्ट कर दिया, वो कहती है ब्रह्म की पूजा करो, मेरी पूजा भी छोड़ दो। उसका ओम नाम है, ओम नाम के जाप से ब्रह्म लोक प्राप्ति होगी। गीता जी ने स्पष्ट कर दिया कि गीता ज्ञानदाता ब्रह्म है, उसका एक ओम अक्षर है, उसकी साधना करने वाला ब्रह्मलोक में जाता है, ब्रह्मलोक में गए हुए प्राणी फिर जन्म मृत्यु में आते हैं, ये सथाई मोक्ष नहीं। अब गीता ज्ञानदाता 18वें अध्याय के 62वें श्लोक में और गीता अध्याय नंबर 15 के 1 से 4 में और 18वें अध्याय के 62 और 66 में, इन श्लोकों में ये स्पष्ट कर रहा है कि उस परमेश्वर की भक्ति करनी चाहिए, उस परम अक्षर ब्रह्म की, जो आठवें अध्याय के तीसरे श्लोक में जिसके विषय में कहा है, उसकी भक्ति करने, करनी चाहिए। उसकी साधना करने से प्राणी कभी लौटकर संसार में नहीं आता, परमेश्वर के उस परम पद की प्राप्ति हो जाती है। और गीता जी अध्याय नंबर अठारह के श्लोक नंबर बैसठ में कहा कि तू सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा, उसकी कृपा से तू परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा, यानी फिर कभी जन्म मृत्यु नहीं होगी। अपनी इसने स्पष्ट कर दी, तेरी और मेरी जन्म मृत्यु सदा बनी रहेगी। अपने आत्मा आज सुबह भी यही विषय रहा था, लेकिन जब तक ये ग्रंथ रूबरू नहीं हो जाते तब तक हमें विश्वास नहीं होता, क्योंकि हम दूध के जले हुए और छाछ को भी फूंक मार कर पीते हैं। तो दास चाहता कि आपको इतना दृढ़ कर दूं कि आप सदग्रंथों को देखकर बिल्कुल पक्के हो जाओ और फिर त्याग दोगे उन नकली गुरुओं, आचार्यों और Shankaracharya को और अपना कल्याण कराओगे। श्री मद् भगवत गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर तीन में स्पष्ट हो गया कि वो परम अक्षर ब्रह्म है। श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक से चार और सोलह सत्रह में स्पष्ट हो गया कि ऊपर को जड़ तो पूर्ण परमात्मा है, अक्षर पुरुष उसका तना है, सरपुरुष डार है, तीनों गुण रजगुण ब्रह्मा सदगुण विष्णु तमगुण शिव जी, ये संसार रूपी वृक्ष की शाखा है। और ये भी स्पष्ट हो गया कि सबका धारण पोषण करने वाला और अविना-, वास्तव में अविनाशी परमात्मा परम अक्षर पुरुष है, परम अक्षर ब्रह्म है। अब गीता अध्याय नंबर आठ के श्लोक नंबर पांच में और सात में गीता ज्ञानदाता अपनी साधना के लिए कहता मेरी भक्ति कर। उसके लिए मंत्र इसने बता दिया आठवें अध्याय के तेरहवें श्लोक में कि मेरा एक ओम अक्षर है, नथिंग एल्स, और मेरी भक्ति करनी है तो ओम अक्षर है तो मुझे प्राप्त होगा, लेकिन युद्ध करना पड़ेगा। और परम अक्षर ब्रह्म की शरण में जाना है, उसकी भक्ति करनी है तो उसका मंत्र बता दिया सत्रहवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में, ओम तत्सत इति निर्देश है ब्रह्मण तिर्विद समर्थ है। ब्रह्मण माने उस परम अक्षर ब्रह्म के पाने की उसकी भक्ति का केवल ओम तत्सत इन तीन मंत्र के जाप का सिमरण करने का, तीन प्रकार से सिमरण करने का आदेश है, निर्देश। निर्देश माने फाइनल फैसला, नथिंग एल्स। तो उसकी साधना करने से तो वो आठवें अध्याय के आठ नौ दस श्लोक में कहा कि उसकी भक्ति करेगा तो उस परमात्मा को, परम अक्षर ब्रह्म को प्राप्त होगा। जब उसकी साधना करने से वहां प्राणी चला जाता, जहां जाने के बाद फिर लौट कर संसार में नहीं आते।
और ये हमारे अज्ञानी आचार्य Shankaracharya तत्व ज्ञानहीन प्राणी मंडलेश्वर ये कहते हैं हमारे धर्मगुरु के श्री कृष्ण जी अपने बारे में कह रहे हैं। हर इसमें कंसेप्ट क्लियर कर रखा है, दो परमात्मा नारे नारे तीन बोले हैं, तीन बताए हैं, लेकिन दो का ही अधिक रोल है, क्योंकि हम सरपुरुष के लोक में रहते हैं और परम अक्षर ब्रह्म के लोक में हमने जाना है। उसकी साधना है, लेकिन बीच में एक थोड़ा सा इंटरफेरेंस है इसकी, अक्षर पुरुष के इसके साथ संग ब्रह्मंडों से हमने पार कर होना है। उसके लिए इसका ये ओम तो ये सीधा ही मंत्र है ब्रह्म का, तत् ये सांकेतिक है अक्षर पुरुष का, और सत भी सांकेतिक है परम अक्षर पुरुष परम अक्षर ब्रह्म का। तो इन तीन मंत्रों के साधना से हम यहाँ से पूर्ण मोक्ष प्राप्त करके उस लोक में चले जाएंगे, जहां जाने के बाद साधक फिर कभी लौट कर नहीं आता। तो ये इस पूरी श्रीमद् भगवत गीता का निष्कर्ष आपके सामने। आप थोड़ा संकेत दिखा और देता हूं, देखिएगा। गीता अध्याय नंबर आठ का हमने यहां तक पढ़ लिया था कि वो परम अक्षर ब्रह्म है, ये तीसरे श्लोक में वह परम अक्षर ब्रह्म है जो गीता ज्ञान दाता से अन्य है। और यहाँ गीता ज्ञान दाता कहता है आठवें अध्याय के और ये पांचवें श्लोक में कि जो पुरुष अंतकाल में मुझे ही स्मरण करता हुआ शरीर त्याग कर जाता है वह साक्षात मेरे रूप को प्राप्त होता है। साक्षात रूप नहीं, मद भावम याति, मेरे वाले भाव में को प्राप्त होता है, इसमें कोई संशय नहीं। अब सातवें श्लोक में क्या कहा आठवें अध्याय के में, आठवें अध्याय के गीता जी और सातवें में क्या कहा कि इसलिए अर्जुन तू सब समय में मेरा स्मरण कर और युद्ध भी कर, युद्ध तो करना पड़ेगा मेरी शरण में रहेगा तो, और मुझे अर्प-, मुझ में अर्पण किए हुए मन बुद्धि से युक्त होकर निसंदेह मुझे ही प्राप्त होगा। अब आठवें में गीता अध्याय नंबर आठ का श्लोक नंबर आठ हम पढ़ रहे हैं। हे पार्थ, परमेश्वर के यह नियम है, परमेश्वर के अभ्यास योग युक्तेन, उस तीन मंत्र के जाप का अभ्यास कर, करने वाला दूसरी ओर न जाने वाले चित्त से निरंतर चिंतन करता हुआ मनुष्य परम दिव्यम पुरुष याति, उस परम अक्षर ब्रह्म को प्राप्त होता है। परम प्रकाश रूप दिव्यम दिव्य पुरुष को अर्थात परमेश्वर को ही प्राप्त होता है, जो गीता ज्ञानदाता से अन्य है ये। अब नौवें में यह कंसेप्ट भी क्लियर किया है कव्यम, अब यहाँ इसको नहीं छेड़ेंगे हम, स्पष्ट यही पढ़ेंगे। जो पुरुष सर्वज्ञ अनादि सबके नियंता यानी सबका मालिक, सूक्ष्म से अति सूक्ष्म, सबका धारण पोषण करने वाला, अचिंत रूप, सूर्य के सदृश नित्य चेतन प्रकाश रूप, यानी सूर्य की तरह चम तेजों में शरीर युक्त साकार, स्पष्ट है इसमें, अविद्या से अति परे सच्चिदानंद घन परम, सच्चिदानंद घन परमेश्वर का श्रवण करता है, उस परम अक्षर ब्रह्म का श्रवण करता है। अब नौमा आपने पढ़ दिया, आठवें अध्याय का, अब दसवां पढ़ते हैं। वह भक्ति युक्त पुरुष, यानी तीन मंत्र के जाप करने वाला, जिसमें एक ओम है, दो तत्सत तत् और सत सांकेतिक है, वह भक्ति युक्त पुरुष अंत काल में योग बल से, योग माने साधना, भक्ति की शक्ति से, भ्रकुटी के मध्य मध्य में प्राणों को अच्छी प्रकार स्थापित करके फिर निश्चल मन से स्मरण करता हुआ उस दिव्यम दिव्य रूप परम पुरुष परमात्मा को ही प्राप्त होता है। यानी गीता ज्ञानदाता से अन्य है वो परम अक्षर ब्रह्म, उसकी साधना करने वाला उसको प्राप्त होता है। और ये अज्ञानी आचार्य और ये Shankaracharya हमारे धर्म गुरु कहते हैं श्री कृष्ण जी अपने विषय में कह रहे हैं, और, और कोई परमात्मा नहीं, नहीं, नहीं और कोई नहीं है। इन्होंने आज पचपन सौ वर्ष हो गए श्रीमद् भगवत गीता और पुराणों को और वेदों को लिपिबद्ध हुए, इन्हें कख नहीं पता इसके बारे में। आचार्य का अर्थ गुरु होता है और गुरु अध्यापक होता है जो सिलेबस से पूरा परिचित हो, मास्टर हो, और जिसने कख नहीं पता वो काय का टीचर, काय का आचार्य। ये डबो दिया सारा देश हिंदू समाज को इन्होंने भूत बनवा बनवा के फिर उनने की पूजा करवाते हैं, श्राद्ध निकलवा के अपना पोषण करते हैं लोग। अपने आत्मा ये तो कंसेप्ट क्लियर हुआ कि श्रीमद् भगवत गीता अध्याय नंबर अठारह के श्लोक नंबर बासठ में और छियासठ में गीता ज्ञानदाता ब्रह्म है, सरपुरुष है, अपने से अन्य उस परम अक्षर ब्रह्म की शरण में जाने को कहता है। वो परम अक्षर ब्रह्म कौन है ये दास बताएगा। वो Kabir Sahib है, वो काशी के अंदर धानक रूप में, जुल्हाई रूप में आया था, जिसको एक कवि कह करके हमने उसका, उनका इतिहास बंद कर रखा था। ये परम अक्षर ब्रह्म है। उन्होंने छह सौ वर्ष पहले वो ज्ञान दिया था जो आज हमारे सदग्रंथों में विद्यमान है। और ये हमारे आचार्य और Shankaracharya श्री शंकर जी, श्री विष्णु जी को अजन्मा, अजरो अमर, इनके कोई माता पिता नहीं बताते। और पुराणों के अंदर इनके इतिहास में लिखा कि इनके माता पिता हैं, इनकी जन्म मृत्यु होती है।
आइए अब हम उन श्रद्धालुओं के अनुभव जानते हैं जो जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj जी से दीक्षा प्राप्त कर चुके हैं तथा उनके द्वारा बताए गए भक्ति मार्ग पर चल रहे हैं।
सर नमस्कार।
नमस्कार जी,
सर क्या नाम है आप?
मेरा नाम अनूप रावत है।
अनूप जी कहाँ से आए हैं आप?
मैं आ, सल्ट अल्मोड़ा उत्तराखंड से आया हूँ जी।
सर Sant Rampal Ji Maharaj से कब जुड़े आप?
Sant Rampal Ji Maharaj जी से दास ने दो हज़ार चार में दीक्षा ली थी।
सर, Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
मैं जी कोई भक्ति उक्ति नहीं करता था, जो मेरे मम्मी पापा करते थे मैं बोलता था सब ये ढोंग है, और मैं तो शुरू से ही बचपन से ढूंढता था कि कुछ और है मामला, लेकिन मुझे पता नहीं था क्या है।
सर, Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में कैसे आए?
मैं दिल्ली में नौकरी करता था तो विन केबल पे परमात्मा मतलब Sant Rampal Ji Maharaj जी का सत्संग आता था, दो ढाई घंटे, पाँच बजे से सात बजे, साढ़े सात बजे तक आता था। मैंने वो सत्संग देखा। उससे पहले भी मैं कई और गुरुओं के सत्संग देखता रहता था, लेकिन वो उनको देखा मैंने कि वो नाटक जैसे कर रहे हैं, कोई अपनी वाणी का दिखा रहा है, कोई ड्रामा कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। लेकिन Sant Rampal Ji Maharaj जी का जो सत्संग आता था उसमें Sant Rampal Ji Maharaj वेदों को, गीता को और पुराणों को दिखाते थे कि ऐसा ऐसा है और इसमें इस भक्ति, उस परमात्मा की भक्ति करनी चाहिए थी। तो उसके बाद मैंने वो देखा, दो साल तक लगातार 2002 से 2004 तक मैंने वो सत्संग देखा, पूरा मैंने एनालिसिस करा और एनालिसिस करने के बाद वेदों में, गीता में, सभी शास्त्रों में प्रमाणित, इवन और भी जो उन्हें दिखाए, बाइबल दिखाया, उसके बाद गुरु ग्रंथ साहिब दिखाया, उनमें भी प्रमाण आया कि परमात्मा एक ही है और वो कबीर है। तो फिर मैंने डिसाइडेड करा कि ठीक है, मुझे उनको गुरु बनाना चाहिए और मैं उनके पास रोहतक करौंथा में गुरु बनाने के लिए चले गया।
सर, आज के दिन जो लोग भक्ति करते हैं वो किसी न किसी लाभ प्राप्त करने के लिए भक्ति करते हैं, जैसे आध्यात्मिक, भौतिक या मानसिक लाभ प्राप्त करने के लिए वो भक्ति करते हैं। तो सर, आपने Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा क्यों ली?
मैंने मोक्ष के लिए नाम लिया और परमात्मा की दया से मैं थोड़ा बहुत रोजी रोटी तो कमा ही रहा था दिल्ली में, अपने परिवार का भरण पोषण कर रहा था, लेकिन मैं मोक्ष के लिए मुझे वो लिया था क्योंकि थोड़ा मेरे संस्कृत सही थी। तो जितने भी हमारे आचार्य थे या शास्त्री थे जिनने हमें पढ़ाया था, उन्होंने बोला था कि मोक्ष सबसे बड़ी बात होती है, मनुष्य योनि का एक ही मकसद है मोक्ष प्राप्त करना।
सर, Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में जो भी जाता है उनको आध्यात्मिक, भौतिक और मानसिक लाभ कोई ना कोई लाभ तो जरूर होता है। सर, आपको क्या लाभ मिले Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में जाने के बाद?
परमात्मा सर्व हमारे गुरुजी Sant Rampal Ji Maharaj जी से मुझे बहुत से लाभ हुए। सबसे पहले 2004 में जब मैंने मालिक से नाम उपदेश लिया तो मेरी गवर्नमेंट जॉब लग गई। मैं स्वास्थ्य विभाग में उत्तराखंड में फार्मासिस्ट की पोस्ट पे आ गया, जबकि तेरह साल से मैं ऐसे ही लटक रहा था। उसके बाद यहाँ पे नौकरी लगने के बाद परमात्मा की दया से परमात्मा ने मेरे को हल्द्वानी जैसी जगह में एक प्लॉट भी खरीदवाया। प्लॉट खरीदवाने के बाद मैंने उसमें आज 200 गज में अपना बहुत अच्छा परमात्मा ने मेरे को एक कोठी दे रखी है, ये मेरे को लाभ है। उसके बाद शारीरिक लाभ, मेरे को बहुत खांसी होती थी, हर हमेशा जब भी मौसम चेंज होता था मेरे नाक से नाक बहती रहती थी। और उसके बाद परमात्मा ने धीरे धीरे वो करके मैं जैसे साधना करता रहा तो वो भी मेरा ठीक हो गया। और उसके अलावा मैं बहुत से दारू पीता था, इतना दारू पीता था कि मेरे को किसी भी चीज़ का कोई कॉकटेल ही नहीं होता था। दो तीन टाइप अलग अलग टाइप की ब्रांड मिलाने के बाद भी कॉकटेल नहीं होता था, तो वो भी इतने पीता था, वो भी छूट गया मेरा। उसके बाद में बीड़ी सिगरेट पीने का तो चेन स्मोकर था। एक डॉक्टर ने मेरे को बोला था कि तुम्हें अपने दांत चाहिए या बीड़ी सिगरेट चाहिए, तो इसलिए मैंने मेरे को वो भी फ़ायदा रहा। उसके अलावा और भी कई आध्यात्मिक लाभ हुए, सांसारिक लाभ हुए और मानसिक लाभ हुए। मेरा मन आज के डेट में परमात्मा को संपूर्ण पाने के बाद बिल्कुल एकदम स्थिर हो गया है। जी।
सर, जैसा कि देखा जाता है कि Sant Rampal Ji Maharaj से जो भी श्रद्धालु नाम दीक्षा लेता है उनको नशा मुक्त करने में Sant Rampal Ji Maharaj का विशेष योगदान होता है। सर, जैसा कि आज के दिन सरकारें बड़ी-बड़ी योजनाएं लागू करती है नशा मुक्त भारत बनाने के लिए, सर Sant Rampal Ji Maharaj ऐसी क्या दवाई देते हैं कि जो भी श्रद्धालु उनसे नाम दीक्षित होता है वो नशा छोड़ देता है?
Sant Rampal Ji Maharaj जी हमें जो शास्त्र अनुकूल साधना बताते हैं, वो शास्त्र अनुकूल साधना से फायदा होता है। गीता में लिखा हुआ है कि भगवान बोलते हैं अर्जुन को, ये अर्जुन तो यदि शास्त्र विधि पूजा करेगा तो तेरे को सब लाभ होगा, और जो व्यक्ति शास्त्र अनुकूल साधना नहीं करता है उसको कोई लाभ नहीं होता। तो परमात्मा हमको शास्त्र अनुकूल साधना बताते हैं और वो शास्त्र अनुकूल साधना से जो लाभ इंसान चाहता है, हर आदमी बीड़ी को पीता है लेकिन बोलता है मैं छोड़ना चाहता हूँ, दारू को पीता है कहता है यार मैं छोड़ना चाहता हूँ, तो परमात्मा वो इच्छा उसकी उस शास्त्र अनुकूल साधना से उन मंत्रों के सिमरन से वो पूरी हो जाती है। परमात्मा ऐसा कोई जादू टोना कुछ नहीं करते, कोई झाड़ फूक नहीं लगाते, परमात्मा एक्चुअल भक्ति बताते हैं जो वेदों में, गीता में और पुराणों में लिखी हुई है।
सर, आपने अभी मंत्र सिमरन की बात कही, यदि आज के दिन देखा जाए तो हिंदुस्तान के लोगों की सोच ये हो गई है कि मंत्रों के जाप करने से किसी भी व्यक्ति का कैंसर जैसी बीमारी कैसे ठीक हो सकती है, एड्स जैसी बीमारी कैसे ठीक हो सकती है। तो ये क्या कारण है कि आज के दिन लोगों का भक्ति से विश्वास उठ गया है, लोगों का विश्वास साइंस की तरफ ज़्यादा हो गया है?
परमात्मा बोलते हैं कि जैसे कबीरदास जी के लिए परमा उसमें लिखा हुआ है, वेदों में लिखा हुआ है कि कबीर अंगारी ऐसी, बम्बारी ऐसी, ऋतधामा स्वरज्योति ऐसी, कि वो जो कबीर जो है वो अंगारी ऐसी माने पाप के पाप को भी काटने वाला है, बम्बारी ऐसी माने बंधनों के बंधन को भी छुड़ाने वाला है, और ऋतधाम वो ऋतधाम में रहता है। लेकिन मोस्टली जितने भी भक्ति करते हैं या समझते हैं वो सोचते हैं कि परमात्मा निराकार है और उससे उनको लाभ नहीं हो पा रहा। लेकिन यदि वो शास्त्र अनुकूल साधना करेंगे और एक्चुअल मार्ग पे चलेंगे, क्योंकि वो सही रास्ते पे है ही नहीं। यदि कोई बच्चा स्कूल न जाके कहीं दूसरी जगह जाएगा तो उसका रिजल्ट खराब ही होगा। तो इसलिए जो सही भक्ति करेगा और अपनी उन साधनाओं का, मंत्रों का जो सिमरन लिखा हुआ है वेद और गीता उनमें शास्त्रों में, तो तभी उसको फायदा होगा, अदरवाइज उसके अलावा फायदा नहीं होना है। क्योंकि साफ लिखा हुआ गीता में कि शास्त्र अनुकूल जो भक्ति नहीं करता उसको कोई लाभ नहीं होता, उसकी कोई मुक्ति नहीं है और उसको कोई फायदा होना नहीं।
सर, एक बात ये भी जहन में आती है कि आज तक किसी भी संत ने शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताई ही नहीं या लोगों को समझ में नहीं आई। ऐसा क्या है कि Sant Rampal Ji Maharaj ही केवल शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताते हैं? इतने सारे धर्मगुरु हैं, लाखों की तादाद में उनके समर्थक भी हैं, वो क्यों नहीं शास्त्रों के अनुसार भक्ति बताते?
जो और धर्मगुरु हैं इनको कुछ पता ही नहीं था, इनका ये इनका जो भी पुराना लगा हुआ था, जैसे कि हम गांव में कोई भक्ति करते हैं जी ठीक है मेरे दादा ने ऐसा बताया था, मेरे उनने ऐसा बताया था, हम तो इतने टाइम से कर रहे हैं, क्योंकि उनको खुद पता नहीं था तो वो अपने अनुयायी को क्या बताते हैं। वो तो महिमा के भूखे होने के कारण आज भी अपने अनुयायी को बरगला रहे हैं कि तुम किसी और गुरु के शरण में मत जाना, दूसरा गुरु नहीं बदलना चाहिए। जबकि परमात्मा की साफ सी वाणी है कि जब तक आपको सच्चा गुरु नहीं मिलता तब तक दस पाँच गुरु करो आप। और जो व्यक्ति साधन, जैसे हम हिंदू धर्म में है तो जो गीता और चार वेद और पुराण हमारे कहते हैं, उसके अनुसार हमको भक्ति करनी चाहिए, क्योंकि आध्यात्म में हमारे लिए वो ही संविधान है। जैसे हिंदुस्तान में रहने के लिए हमारे लिए संविधान है, वैसे ही हमारे आध्यात्मिक संविधान गीता और चार वेद पुराण है। इसी तरह जो मुसलमान भाई है उनके लिए कुरान शरीफ, वो एक्चुअल में देखें कि कुरान शरीफ में किस चीज़ की साधना करनी है और वो भगवान कौन है। इसी तरह से बाइबल में साफ लिखा हुआ है कि परमात्मा सशरीर है और उसने छह दिन में सृष्टि रची है और सातवें दिन तख्त पर जा बैठा, लेकिन उनको नहीं पता एक्चुअल में जो हमारे वेद हैं या जो गीता है, जो पुराण है, जो बाइबिल है, पवित्र बाइबिल है, पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब है और पवित्र कुरान शरीफ है, उसमें जो गूढ़ रहस्य हैं उनको जो ये धर्म के वो व्यक्ति हैं या जो धर्म के साधक हैं उनको पता नहीं है कि इसके अंदर एक्चुअल गूढ़ रहस्य कौन है और किस भगवान की पूजा का उसमें संकेत दिया गया है।
सर, क्या इस प्रकार का भी आपके जो सत्संग समागम है, इस प्रकार की कोई व्यवस्था है कि कितने दिन में श्रद्धालु नाम दीक्षा लेने के बाद लाभ मिलना शुरू हो जाता है? जैसे कि कैंसर जैसी भयानक बीमारी कितने दिन में ठीक हो जाएगी, या फिर और भी जो बीमारी है वो कितने दिन में ठीक हो जाएगी, क्या इसकी कोई समय सीमा है?
इसकी समय सीमा कुछ नहीं है, जैसे उसने नाम ले लिया परमात्मा से तो उसी टाइम से उसका स्टार्ट हो जाता है, लेकिन उसके अंदर दृढ़ विश्वास होना चाहिए। दृढ़ विश्वास को तब होगा कि जबकि परमात्मा, हमारी ज्ञान गंगा किताब है, साधना चैनल पर परमात्मा का सत्संग आता है, वो अपना देखे और देखने के बाद पूरी वो करे, छानबीन करे। अभी चौरासी लाख योनि का सौदा है, ये कोई लाख दो लाख या दस लाख पंद्रह करोड़ का सौदा नहीं है, चौरासी लाख योनि का सौदा है, बहुत मुश्किल से मनुष्य जीवन मिलता है। वो देखे पूरा वेद में, पुराण में, कुरान में जो हमारे ज्ञान गंगा किताब है उसको ले और पूरा एनालिसिस करके, जैसे इस दास ने दो साल परमात्मा का पूरा सत्संग देखा, किताबें पढ़ी, अपनी गीता बाइबल से, पुराण से, कुरान इनसे मिलाया और मिलाने के बाद भक्ति में आया, तो उसको जब दृढ़ विश्वास हो जाएगा, जब वो साधना करेगा तो उसके अंदर शंका नहीं रहनी चाहिए। यदि उसके अंदर शंका नहीं है और तब वो Sant Rampal Ji Maharaj जी के बताए हुए शास्त्र अनुकूल साधना करा है तो उसको लाभ मिलना निश्चित है।
सर, आप लोग क्यों प्रचार कर रहे हैं? आपका क्या स्वार्थ है? आप लोगों को क्यों समझा रहे हैं?
ऐसा है कि ये हम काल के जाल में फंसे हुए हैं। हम गीता में परमात्मा ने सृष्टि रचना के बारे में बताया, हम काल के जाल में फंसे हैं। ये कभी हमें गधा, कभी कुत्ता, कभी घोड़ा, कभी सुंगर बनाता है और कभी मनुष्य योनि देता है, वो परमात्मा की दया से। तो इसी तरह से हम अपने भाई उनको सब बताना चाहते हैं, क्योंकि हम सभी आत्माएं हैं और हम ये चाहते हैं कि सभी आत्माओं को यहाँ से कल्याण हो, जैसे हमको साधना, सही साधना मिल गई है। तो इसी तरह से हम उनको बताना चाहते हैं कि वो भी काल के जाल से कल गधे, कुत्ते, सुंगर और इससे वो बनने से बचें और मोक्ष को प्राप्त करें। जैसे गीता के अध्याय नंबर अठारह के श्लोक नंबर छियासठ में लिखा है कि सर्वधर्माम परित्याज माम एकम शरणम व्रज अहम त्वा सर्व पापेभ्यः मोक्षामि मा शुच। तो उस मोक्ष को प्राप्त करने के लिए कि वहाँ चल जाएंगे, फिर जन्म मृत्यु नहीं होगा और फिर हम गधे कुत्ते घोड़े यहाँ संसार में नहीं बनेंगे। गीता में साफ लिखा हुआ है कि तू उस परमात्मा की भक्ति कर जिसके शरण में जाने के बाद कि फिर यहाँ मनुष्य योनि में नहीं आना पड़ेगा, क्योंकि साधन के अनुसार हिसाब से आप भक्ति करेंगे तो तब आपको लाभ होगा। जैसे और नकली जो गुरु हैं उनका आप जैसे गीता के अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर एक में बताया हुआ है कि ऊर्ध्व मूलम आद शाखम वाला जो श्लोक है कि ऊपर को मूल वाला नीचे को शाखा वाला जो वृक्ष को जड़ से लेके पत्ते तक बता देगा, वो तत्वदर्शी संत है। सिर्फ उसी तत्वदर्शी संत की शरण में जाने से बोलते हैं कि तेरा ये मोक्ष कर सकता है, मोक्ष हो सकता है और रोग कट सकते हैं।
सर, ये लोग कैसे डिसाइड करें कि कौन शास्त्र के अनुसार भक्ति बता रहा है और कौन शास्त्र के अनुसार भक्ति नहीं बता रहा?
इसके लिए हमारे जितने भी धर्म ग्रंथ हैं, जैसे मान लीजिए हम हिंदू धर्म में हैं तो हमारे लिए चार वेद और गीता इसके लिए प्रमाण है। जो पुराणों पुराणों के अंदर जो गीता का ज्ञान है वो हमारे लिए प्रमाण है। जैसे हिंदू उसमें मुस्लिम धर्म में हमारे भाई लोग हैं तो उनके लिए पवित्र कुरान शरीफ में जो साहब लिखा है वो अपनी कुरान शरीफ को एक बार फिर से पढ़ें कि किस भगवान कौन है, किधर को इशारा है। उसके बाद हमारे सिख भाई जो हैं वो अपने पवित्र गुरु ग्रंथ साहिब को पढ़ें कि उसमें गुरु नानक जी ने किस परमात्मा की तरफ को संकेत किया कि वो परमात्मा कौन है। उसके बाद ऐसे ही बाइबल में वो समझें कि वो परमात्मा कौन है और कैसे आता है और कैसे उसके लक्षण होते हैं, तो उस लक्षण से उसमें साफ बताया तो उससे उसको परमात्मा मिल सकता है। ये आडंबर से या, या मनमुखी साधना से या जो लोक वेद के हिसाब से ऐसा कुछ नहीं होगा, देखा देखी से शास्त्र के प्रमाण से ही वो आगे अपनी मुक्ति पा सकता है।
सर, भगत समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
अब ये दास भगत समाज को ये देना चाहता है कि भव नाम जन्माना मानते, भव नाम जन्माना मानते ज्ञानवान माम परपदे वासुदेव सर्वमति सहमात्मा सुदुर्लभे। इसमें गीता में साफ कहा है कि बहुत बहुत जन्मों के अंत में मनुष्य जन्म मिलता है और उसके बाद भी मेरे जो ज्ञानी आत्मा होता है, जो कि ज्ञान को समझता है या कलेक्ट करता है पूरे अपने जीवन के लिए कि कैसे मोक्ष होगा, ज्ञानी आत्मा मुझे जानता है कि मैं कौन हूँ। और वासुदेव सर्वमति सहमात्मा सुदुर्लभे कि वो सच्चिदानंद घन ब्रह्म ही सब कुछ है, जिसने जो कि देवों के ऊपर भी देव है, यानी वासुदेव है, देवों के भी ऊपर देव है, उसको जान, उसको पहचानने वाला संत बहुत दुर्लभ होता है। सोचिए, पहले मनुष्य जीवन ही बहुत दुर्लभ है और उसके बाद उस संत का मिलना बहुत दुर्लभ है। तो इसलिए आपके लिए सबसे बड़ा सुनहरा परमात्मा की दया से, Sant Rampal Ji Maharaj की दया से बहुत अच्छा अवसर है कि आपको वो संत आया हुआ है जो कि उस परमात्मा को बता, बता रहा है कि वो कबीर है और उसकी पूजा करने से, उसकी शास्त्र अनुसार साधना करने से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हो। ये मेरा आपके लिए संदेश है।
सर, Sant Rampal Ji Maharaj के आदेश अनुसार हिंदुस्तान में जगह जगह नामदान सेंटर खोले गए हैं, जहाँ पे लाखों की संख्या में श्रद्धालु Sant Rampal Ji Maharaj से जुड़ रहे हैं। यदि बात करें उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड में Sant Rampal Ji Maharaj से जुड़ने के लिए कौन-कौन से स्थान हैं जहाँ पर जाकर के श्रद्धालु Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं?
परमात्मा स्वरूप हमारे सदगुरु रामपाल जी महाराज जी की दया से हमारे पास रुड़की में एक नामदान केंद्र है, देहरादून में नामदान केंद्र है, श्रीनगर गढ़वाल में हमारे पास नामदान केंद्र है और बागेश्वर बेटा में हमारे पास एक नामदान केंद्र है, उसके बाद हल्द्वानी में एक नामदान केंद्र है और काशीपुर में एक नामदान केंद्र है। इसके अलावा भी जो भक्त कहीं और बाहर के हैं, जैसे टीवी पे हमारा सत्संग, परमात्मा का सत्संग चलता है Sant Rampal Ji Maharaj जी का, उसके नीचे एक पीली पट्टी आती है, उसके अंदर जो भी नंबर ले होते हैं उन नंबर पर आप फ़ोन करके अपनी जगह का नामदान केंद्र और दीक्षा केंद्र आप जान सकते हैं, उससे आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और साथ में मुफ्त में यदि आपको ज्ञान गंगा चाहिए, आपके पास अभी तक ज्ञान गंगा नहीं पहुंची है तो वो आप ले सकते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहिब जी।
आप सुन रहे थे जगत गुरु तत्वदर्शी Sant Rampal Ji Maharaj जी के मंगल प्रवचन। अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jagatgururampalji.org। Sant Rampal Ji Maharaj जी के शुभ आशीर्वाद से पूरे विश्व भर में 500 से भी ज्यादा नाम दीक्षा केंद्र हैं, जिन पर Sant Rampal Ji Maharaj जी द्वारा ऑनलाइन निशुल्क नाम दीक्षा दी जा रही है। अपने नजदीकी नाम दीक्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें eight two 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 eight eight zero five four one.